DSSSB PRT के जीके के सेकंड सेशन में आई वेलकम यू. सबसे पहले तो आप लोगों को top 20 question and answers of general knowledge for DSSSB PRT exam की क्लास नंबर 2 में मैं विप्लव सिंह वेलकम करता हूं। आज हम क्या करेंगे? आज हम करेंगे 20 क्वेश्चंस जो कहां आएंगे आपके DSSSB PRT के एग्जाम में। और आप लोग अगर तैयारी करना शुरू कर चुके हैं पहली वीडियो से जो मैंने कल डाली थी, तो आप राइट ट्रैक पर आ गए हैं। इन क्वेश्चंस को करने के बाद आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा और DSSSB PRT के एग्जाम में जो 20 नंबर जीके के होंगे उसमें आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करो, बाद में भूल जाते हो, सब्सक्राइब का बटन दबा दो क्योंकि बाद में नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। आप चाहते हैं DSSSB PRT exam पास करना, मैं उसे आपको पास करवाना चाहता हूं, तो सब्सक्राइब करें और डेली बेसिस पर चैनल को विजिट करें, जुड़ जाएं यहां पर। तो चलिए बिना किसी देरी के 20 क्वेश्चन हम करते हैं। इन 20 क्वेश्चन में जितने नंबर ठीक हुए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं पहले क्वेश्चन से। टाइम कम, क्वेश्चंस ज्यादा, ये हमारा एम रहेगा। पहला, निम्नलिखित में से कौन सी नदी विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच बहती है? Which one of the following river flows between Vindhya and Satpura ranges? Narmada, Mahanadi, Betwa या नेत्रावती? बताइए आंसर क्या होगा? आंसर होगा आपका नर्मदा। नर्मदा, नर्मदा नदी जो है वो विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच में बहती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन है the central rice research station is situated in. केंद्रीय चावल अनुसंधान स्टेशन कहां पर है? चेन्नई में, कटक में, बेंगलोर में या क्विलोन में? कहां पर है? यह है कटक में। तो आंसर होगा यहां पर Cuttack. Central rice research station is situated at Cuttack. तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने संस्कृत व्याकरण लिखा? विच या who among the following wrote Sanskrit grammar. Sanskrit grammar की, ग्रामर की बात अगर आए एग्जाम में आएगी ही, तो किसने लिखा था? कालिदास ने, चरक ने, पाणिनि ने या आर्यभट्ट ने? किसने लिखा था? यह लिखा था पाणिनि ने। किसने लिखा था? पाणिनि ने। तो संस्कृत व्याकरण किसके साथ जुड़ी हुई है? पाणिनि के साथ। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following head streams meets the Ganges in the last. निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा सबसे अंत में गंगा से मिलती है? अलकनंदा, पिंडर, मंदाकिनी या भागीरथी? बताइए आंसर क्या होगा। देखिए अगर आंसर आए कि सबसे एंड में गंगा से कौन सी नदी मिलती है तो आंसर आपका होगा भागीरथी। तो आंसर क्या होगा? भागीरथी। ठीक है, हेड स्ट्रीम, भागीरथी हेड स्ट्रीम है जो सबसे अंत में गंगा से मिलती है, भागीरथी जलधारा। तो ये आपको आंसर याद रखना है, ऑप्शन नंबर डी चौथा इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, the metal whose salts are sensitive to light is. वह धातु जिसके लवण प्रकाश के प्रति संवेदनशील होते हैं, जिंक, सिल्वर, कॉपर, एल्यूमिनियम। तो इन धातुओं में से जो सिल्वर धातु होती है वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है, होती है लाइट से। तो आंसर क्या होगा? सिल्वर, चांदी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर ठीक हो जाएगा। नंबर गिनते रहना। छठा क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए छठा क्वेश्चन है, पतंजलि निम्नलिखित के संकलन के लिए प्रसिद्ध है। Patanjali is well known for the compilation of. Patanjali ने क्या लिखा था? योग सूत्र, पंचतंत्र, ब्रह्मसूत्र या आयुर्वेद। देखिए जब भी बात आए यहां पर पतंजलि की, और ये रेड हॉट क्वेश्चन है, हमेशा एग्जाम में पूछा है, तो योग सूत्र आंसर आ जाएगा। पाणिनि का जो कंट्रीब्यूशन है वो योग सूत्र के संकलन के लिए है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा यहां पर वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो लाइक का बटन दब जाना चाहिए। सातवें क्वेश्चन में पहुंच गए हैं इतनी जल्दी। लूनी नदी पुष्कर के पास से निकलती है और निम्नलिखित में से किस में गिरती है? River Luni originates near Pushkar and drains into which one of the following? Rann of Kutch, Arabian Sea, Gulf of Cambay या फिर लेक सांभर। किस में गिरती है लूनी नदी पुष्कर के पास से निकल के? ठीक है, कच्छ का रन, अरब सागर, कैम्बे की खाड़ी या सांभर झील। तो आंसर आएगा कच्छ का रण। आंसर क्या आएगा? कच्छ का रन, रन ऑफ कच्छ। तो लूनी नदी का यहां पर आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन है, which one of the following rivers originates in Brahmagiri ranges of Western Ghats. यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट की ब्रह्मगिरी श्रेणी से निकलती है? तो जब भी बात आ जाए पश्चिम घाट की ब्रह्मगिरी श्रेणी की, तो यहां पर आंसर क्या आएगा? पेनार, कावेरी, कृष्ण या फिर ताप्ती। तो यहां पर आंसर आएगा कावेरी नदी। कावेरी नदी जो है वही पश्चिमी घाट की ब्रह्मगिरी श्रेणी से निकलती है। तो option number B is the right answer of it. Question number nine देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जो उत्पादन में सबसे अधिक देश कौन सा है? The country that has the highest production in barley, who is that? सबसे ज्यादा बार्ले का प्रोडक्शन कौन सा देश करता है? जौ का उत्पादन, चीन, भारत, रूस या फिर फ्रांस। देखिए जब भी बात आए जौ की, बार्ले की, तो आंसर रशिया आ जाएगा। तो आंसर क्या होगा? रशिया। आप इंडिया या चाइना की तरफ बढ़ें, लेकिन वो आंसर गलत हो जाएगा, फिर रशिया की तरफ जाएं। और ये क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट और ये सबके सब 20 क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है क्योंकि आपके एग्जाम में आएगा ये। दसवां, tsunami are not caused by, tsunami किसके कारण नहीं होती है? तो तीन कारण होंगे जिसकी वजह से होगी, एक कारण से नहीं होगी। ये भी इंपॉर्टेंट कैटेगरी के अंदर क्वेश्चन है। देखो ये सारे के सारे क्वेश्चन, ये दूसरी वीडियो जो मैं बना रहा हूं अभी ये, और इससे पहले जो बनाई थी, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कैटेगरी में आती है। तो you are very lucky कि आपको टाइम रहते सारी चीज मिल रही है। पार्ट ए की प्रिपरेशन करवा दी है शुरू मैंने, तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं और डेली वीडियोस को देखें। लाइक व्यू नहीं आएंगे तो मोटिवेशन नहीं मिलेगा मुझे इतना ज्यादा। Hurricane, earthquake, under landslide, volcano eruptions, तूफान, भूकंप, समुद्र के नीचे भूस्खलन या ज्वालामुखी विस्फोट। बताइए किसके कारण नहीं आती? हरिकेन के कारण नहीं आती। हरिकेन्स, समुद्र के अंदर भूकंप, समुद्र के नीचे भूस्खलन और ज्वालामुखी विस्फोट के कारण सुनामी आती है। अर्थक्वेक, अंडर सी लैंडस्लाइड्स और वोल्केनो इरप्शंस के कारण आती है सुनामी, हरिकेन्स के कारण नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। 10 में से जितने नंबर आए काउंट करते रहो, आगे के 10 क्वेश्चन भी अब हम काफी जल्दी करेंगे। चलो, Chambal river is a part of, Chambal नदी किसका भाग है? साबरमती बेसिन का, गंगा बेसिन का, नर्मदा बेसिन का या गोदावरी बेसिन का? बताइए। चंबल नदी की बात हो रही है तो आंसर आएगा नर्मदा बेसिन। तो चंबल नदी is a part of, Chambal river is a part of Narmada basin. Option number C यहां पर ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है DDT is was invented by. देखिए डीडीटी जो होती है ना, ये मच्छरों के खात्मे के लिए होती है, मच्छरों को, मलेरिया को कंट्रोल में करने के लिए यूज की जाती है। किसने इन्वेंट किया था? मोस्ले ने, रुडोल्फ ने, कार्ल बेंज ने या फिर डाल्टन ने? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आंसर आएगा ए मोस्ली। किसने? ए मोस्ली ने ही डीडीटी की इन्वेंशन की थी। डीडीटी की फुल फॉर्म क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ऑप्शन नंबर ए, मच्छरों की दवाई होती है ये। नेक्स्ट है volcanic eruptions do not occur in the, ज्वालामुखी विस्फोट कहां पर नहीं होता है? बाल्टिक सी में, ब्लैक सी में, कैरेबियन सी में या कैस्पियन सी में? बताओ ज्वालामुखी विस्फोट कहां नहीं होगा? बाल्टिक सागर, काला सागर, कैस्पियन, कैरेबियन सागर या फिर कैस्पियन सागर। आंसर क्या होगा? देखिए बाल्टिक सी में, बाल्टिक सी में कभी भी ज्वालामुखी विस्फोट नहीं होता है। तो option number A Baltic Sea is the right answer where volcanic eruption doesn't occur. Option number A यहां पर ठीक होगा। चौदहवां क्वेश्चन देखिए, Indus river originates in, Sindhu नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? किन्नौर, लद्दाख, नेपाल या फिर तिब्बत। देखो सिंधु नदी की बात हो तो यहां पर बात आ जाती है तिब्बत की। तिब्बत से ही सिंधु नदी जो है निकलती है, ठीक है। सिंधु नदी कहां से निकलती है? तिब्बत से, ठीक है, ठीक है। Next question, the hottest planet in the solar system, सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? देखो ये सारे क्वेश्चन DSSSB वाले हैं, इनमें अगर आप डेली क्लास ज्वाइन करते हैं तो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा आपका। वीनस, सबसे गर्म कौन सा है? वीनस, शुक्र। ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। हॉटेस्ट प्लैनेट कौन सा है? वीनस है। नेक्स्ट है, चंबल नदी निम्नलिखित में से किस नदी से मिलती है? With which of the following rivers does Chambal river merge?
बनास, गंगा, नर्मदा या फिर यमुना? बताइए। देखो चंबल नदी की अगर मैं बात करूं तो ना तो बनास में मिलती है, ना गंगा में, ना नर्मदा में, ये मिलती है यमुना में। तो चंबल नदी किसमें मिलती है? यमुना नदी में। ऑप्शन नंबर डी जो होगा यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन देखिए, भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहां शुरू की गई थी? Where was the electricity supply first introduced in India? Mumbai, Dehradun, Darjeeling या फिर चेन्नई? बताइए। सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी जो सप्लाई थी वो सबसे पहले इंट्रोड्यूस की गई थी दार्जिलिंग में। कहां पर की गई थी? दार्जिलिंग में। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, Darjeeling. Next question, next question है आपका question number 18, Amravati, Bhavani, Hemavati and Kabini are tributaries of which of the following rivers? यानी अमरावती, भवानी, हेमावती और काबिनी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदियां हैं? देखो अमरावती की बात करें, भवानी की बात करें, हेमावती की बात करें और काबिनी की बात करें तो महानदी, गोदावरी, कावेरी या कृष्णा किसकी है ये? ये कावेरी की हैं। तो ये कावेरी नदी की सहायक नदियां हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, कावेरी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन भारत निर्माण योजना से संबंधित है? Which one of the following is related to Bharat Nirman, Bharat Nirman scheme? Bharat Nirman scheme Bharat में किस चीज के निर्माण से रिलेटेड है? खाद्यान्न उत्पादन आत्मनिर्भरता यानी कि food grain production self sufficiency, परिवार कल्याण कार्यक्रम, फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम, बुनियादी ढांचे का विकास, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या फिर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, रोजगार सृजन कार्यक्रम। तो ये भारत निर्माण योजना किससे संबंधित है? भारत, भारत निर्माण योजना संबंधित है भारत के अंदर बुनियादी ढांचे के विकास से। तो आंसर क्या होगा? Infrastructural development of India is related to Bharat Nirman scheme. Option number C यहां पर बिल्कुल ठीक आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी प्रायद्वीपीय नदी का मौसमी प्रवाह सबसे कम है? यानी कि आप हमें बताओ कि which peninsular, peninsular river is least seasonal in flow. बताइए किसका सबसे कम मौसमी प्रवाह रहता है, किसमें सबसे कम पानी रह जाता है? तो यहां पर गोदावरी में। किसमें कम रह जाता है? गोदावरी में। Option number C Godavari is the right answer of it. तो आज की क्लास में हमने 20 क्वेश्चंस किए और ये वीडियो नंबर 2 थी। डेली ये क्लास आती रहेगी, आपको डेली ये क्लास लेनी है, चैनल पर आना है। टॉप 20 ये जो जीके के एमसीक्यू है इन्हें जब आप करोगे तो आपकी नॉलेज बहुत ज्यादा बढ़ेगी। ये पीडीएफ आप चाहते हो तो इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। जाकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। आप लोग सिलेक्शन बैच को ज्वाइन करें, जिसके अंदर पार्ट ए पार्ट बी दोनों के मॉक टेस्ट हैं, दोनों के नोट्स हैं, और पार्ट बी के 100 में से हाँ, 120 चैप्टर में से लगभग नब्बे पिचानवे चैप्टर हो चुके हैं पार्ट बी के। तो सिलेक्शन बैच को जाकर जल्दी से ज्वाइन करें और इस क्लास में कितने नंबर आए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और इस क्लास को डेली लें। इसकी पीडीएफ भी जो है डाउनलोड करें हमारे टेलीग्राम ग्रुप से और अपने साथियों को, दोस्तों को जोड़े इस चैनल पर, क्योंकि जितने ज्यादा स्टूडेंट यहां पर आकर तैयारी करेंगे उतने ज्यादा और सब्जेक्ट में इंट्रोड्यूस करूंगा। जब हमारी जीके की लगभग 10 या 20 क्लास हो चुकी होंगी तब मैं यहां पर मैथ्स की शुरुआत करूंगा, तो 40 नंबर पार्ट ए के पक्के हो जाएंगे। 20 नंबर तो मैं आपके पक्के कर रहा हूं यहां पर जीके में, तो इसके साथ मैथ की भी शुरुआत होगी, लेकिन 10-20 वीडियोस के बाद। 10-20 वीडियोस तक आप लोग जो है स्टूडेंट्स को लेकर आए यहां पर, आप भी डेली आए, लाइक और शेयर में कमी नहीं होनी चाहिए। Take care students, next video में मिलता हूं।